हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बताने जा रहे हैं आपको गुलकंद की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस गुलकंद की रेसिपी को। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए गुलकंद कितना अच्छा बना हुआ है। गुलकंद बनाने के लिए हमने लिए यहाँ पे गुलाब के फूल। गुलाब के फूल में से आपको गुलाब की पत्तियों को अलग कर लेना है और जो ग्रीन वाला पार्ट है इसको आपको अलग कर लेना है। देखिए मैंने आप कैसे किया है, यहाँ पे आपको ऐसा ही करना है। तो ये गुलाब की पत्तियाँ इकट्ठी हो गई हैं। अब आपको इसे पानी से साफ़ करनी है पत्तियों को। यहाँ पे आप पानी से साफ़ करते जाइए और आप इसको निकाल के एक चलनी में रख दीजिए। ऐसा करने से गुलाब की पत्तियों का सारा पानी निकल जाएगा। गुलाब की पत्तियों पे पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। देखिए गुलाब की पत्तियाँ यहाँ पर सूख गई हैं और अब हम बनाएँगे गुलकंद। तो इसके लिए चीनी लेंगे हम और हमारी गुलाब की पत्तियाँ और इसमें लेंगे थोड़ा सा शहद। आप अपने हाथों में गुलाब की पंखुड़ियों को रख लीजिए, जितनी आपके हाथ में आ जाए उतनी। और आपको इसमें दो चम्मच चीनी डालनी है। एक चम्मच आप इसमें शहद डाल दीजिए। एक चम्मच शहद डालने के बाद आप इसको अपने हाथों से, हल्के हाथों से मसलिए। बहुत ही सॉफ्ट पत्तियाँ होती हैं, आसानी से मसल जाएँगी। देखिए ये हमने बना दिया है, आपको ऐसे ही करना है। आपको फिर से चीनी लेनी है, फिर आप इसमें शहद डालेंगे और ऐसे ही आपको हल्के हल्के हाथों से इसको मसलना है। ऐसे ही बन के हमारा गुलकंद बन के तैयार हो जाएगा। आप ऐसे ही प्रोसेस आपको करना है, आप ऐसे ही बनाइए। बहुत ही आसान तरीका है ये बनाने का। देखिए कितना अच्छा बना हुआ है गुलकंद। इसमें ना ही हमने कोई केमिकल डाला है, इसमें केमिकल नहीं डाला है तो ये आपको बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। गुलकंद को आपको एक एयर टाइट डिब्बे में भर के धूप में रखना है। आठ से दस दिन तक आपको इसे धूप में रखना है, जिससे इसकी चीनी पिघल जाए। देखिए हमारा गुलकंद बन के तैयार हो गया है। आप लोग भी ऐसे ही बनाइए गुलकंद की रेसिपी को। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।